नमस्कार मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं हिल्थ इंडिया जहां हम बात करते हैं आपके और हमारे सिहत के बारे में भारतिये भोजन में मसाले के तौर पर खाये जाने वाली लाल मिर्च केबल खाने का स्वाध ही नहीं बढ़ाती बलकि इसमें पाय जाने वाले तत्व सिहत के लिए भी काफी फायदे मन्द होता है तो आईए जानते हैं कि लाल मिर्च के आखिरकार क्या फायदे हैं सबसे पहले ये वजन कम करने में काफी मददगार होता है वजन कम करने में लाल मिर्च बहुत सहायक है ऐसे तत्व होते हैं इसमें मौझो जो भूग को कम करते हैं इसकारण मोटापा नियंत्रित रहता है पेट दर्द होने पर लाल मिर्च पाउडर को गर्म पानी और गुर्मे मिला कर खाने से आराम मिलता है अगर आपको हैंगुवर हो रही हो तो हैंगुवर में दो चुटके लाल मिर्च पाउडर को गुनगुने पानी में मिला कर पीने से आराम मिलता है साथ ही शरीर में आयरन की कमी के कारण इनीमिया और ठकान की समस्या होती है तो लाल मिर्च में कौपर और आयरन जैसे तत्व पाय जाते हैं और ये परियाप्त मात्रामीज में मौजूद होता है जो नई रक्त कोशी का बनाने में मदद करता है लाल मिर्च में फॉलीक एसिड भी पाय जाता है जो शरीर में लाल रक्त को निकाव को निर्मान करता है और खुन की कमी को दूर भगाता है अर्थराइटिस्ट और डाइबटिक निूरोपैथी के कारण होने वाले दर्द को दूर करने में भी लाल मिर्च काफी मदलगार साबित होता है यह समेदी रिसेप्स्टर को असमवेदंशील बनाता है और एंटिफ्लाइमेट्री गुन होने के कारण सूजन को भी कम करता है भोजन में लाल मिर्च का पड़ियोग करने से एथ्रोकलरसिस का बच्चाब होता है एंटिबैक्ट्रेरियल और एंटिफंगल गुनों में युक्त होने के कारण लाल मिर्च का उप्योग खात सनरक्षन के रूप में किया जाता है लाल मिर्च में मौजूद कैप्सिकिन एच प्लाइलोडी नामक बेक्टिरिया को नस्ट करता है और आतमे सूजन होनी की समस्या को भी बचाता है इसलिए आत रोगों से बचने के लिए इसका उप्योग किया जाता है तो आपने देखा कि किस तरीके से जो लाल मिर्च बेहत खतरनाक और खास कर कई बार डॉक्टर भी मना करते हैं कि आपको लाल मिर्च का सेबन या मसालेदार भोजन से बचना चाहिए तो आपने इसका एक और साइड भी देखा जो हमने आपको इस वीडियो में बताया कि लाल मिर्च कई बार आपके लिए फायदे मन भी हो सकता है लेकिन नोट करने वाली बात ये है कि कोई भी चीज का सही मातरा में और सिमित मातरा में इस्तमाल ही आपको फायदा पहुँचा सकता है अगर किसी भी चीज का इस्तमाल अगर आप सिमित मातरा से ज्यादा करते हैं तो वो आपके लिए हानिकारक हो सकता है अगर सबसे में वजह की बात करें, जो लाल मिर्ज में सबसे ज़्यादा तत्व पाए जाते हैं और जिसके कारण जो सबसे शाडीरिक फाइड़ा आपको पहुंचाता है, वो है आपके वजन को कम करना जी हाँ, अगर आप लाल मेर्श का सेवन करते हैं, तो ये वजन कम करने में काफी सहायक होता है, इसमें ऐसे तत्व होते हैं, जो भूग को कम करता है, इसके कारण अपने आप, आपका मोटापा है, वो नियंत्रित हो जाता है, अगर आपको भूग नहीं लगेगी, तो आप खाना कम खाएंगे, और खाना कम खाएंगे, ऐसे में आपको अपने मोटापा से निजाद मिल सकेगा, तो एक तरीके से ये आपका फिटनेस डाइट भी हो सकता है, लेकिन नूट करें कि इसको आप सही मातरा में और संतुलित मातरा में इस्तमाल करें, आपको ये वीडियो यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें, हेल्थ इंदिया की वीडियो की सबसे पहले नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें